कि स्वागत है आपका जन्हित आवाज में मैं हूं आपके साथ पूजा आज कॉंस्टिशन क्लब में ओबी सी महासभा का तत्वधान में आज हमारे साथ हैं अली अन्वर जी तो यह ओभी सी महासभा जो हो रही है किसलिए की गई है थोड़ा से उसको में बताई है देखिए हम लों के जिन पुर्खों की हम लोग जैनती मना रहे हैं । आयाय ज़्याज करों सावित्त्रि भाई फूले जी और फातिमा सेक्ष जी और honour कार पुरिठा कुर जी तो उनués जो उनकी विशार थे उनके विचार का हनन्द हो रहा है वाबा साहब के विचार का महात्मा फूले का विचार का और इस तरह के जितने भी लोग समाजिक नयाय की ललाई लड़ते रहे हैं उनके मिचार का हनन ये सरकार कर रही है जो हमारे आरक्षन है अब बेमानी हो गया है अब बताइए कि सारे पबलिक सेक्टर को सरकार बेच रही है अडानियों अमबानियों के हाथ में बेच रही है तो नौकरी ही नहीं तो हमारा आरक्षन कहां से मिलेगा हमको आरक्षन कहां से मिलेगा और प्राइवेट सेक्टर में तो रिजर्वेशन है नहीं तो एक तो मांग है हमारी कि इस देश की संपति को बचाना है ताकि आरक्षन सरकारी छेतर में रहे हमारे लोग सरकारी छेतर में जाए और दूसर शुरू में OBC में नहीं थे जब मुख्यमंत्री बने तो दुरदर्शी आदमी हैं देखा कि कोई OBC ही मुख्यमंत्री बन सकता है तो उन्होंने पहला काम किया कि अपनी जाती को OBC में इन्रॉल कराया मुख्यमंत्री रहते हुए लेकिन OBC का सब हक अधिकार वो लूट रहे हैं इसलिए कि वो ब्रह्मनवादी पाटी के मनुवादी पाटी में हैं तो इसलिए हम लोग OBC के लोग समझ गए हैं हिंदू मुसल्मान पसमांदा मने भी OBC होता है तो यह सब लोग समझ गए हैं कि माजरा क्या है यह आदमी तो मांख में धूल जोक रहा है और अपने को OBC कह रहा है ठीक उसी तरह से जैसे चोर-चोरी करके भागता है तो वह भी बचने के लिए लोगों की नजर से खुद भी चोर-चोर-चोर-चोर हला करता है तो OBC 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 के धन दौलत को लूटने वाले हैं उसकी कमाई को लूटने व परकवाला ही नहीं हम लोग इधर से भी OBC और पसमांदा भी तैयार हो रहा कि इनको पकड़ो बहुत धोका दिया इनको पकड़ रहे हैं तमाम OBC समाज जो है वह अपने आपको हिंदू बताता है अरे भाई गोदी मीडिया बताता है आप लोग तो सोशल मीडिया है अपने रहे ही देश मुझे जाती जो है जाती नहीं जान मरने के बाद भी जाती जाती करते हैं म मुंज रही है'd यह क्यों कि था है तोस पूरे मोग और नवजवान ये भी देख लिए यह नवजवान लोग है तो यह सब सब आ गया है पकता है आग जलाईएगा तो जलाते ही पानी नहीं खौलने लगता है तो अब खौल रहा तो अभी भी नहीं रूक रहें अभी और बढ़ेगा हम यह कहते हैं और बढ़ेगा जितना तेजी से बढ़ेगा उतने देजी से लोगों का मोवंग होगा और वहीं से इनके जाने का बात करें तो लगातार मुसल्मानों प्यत्याचार हो रहा है अभी जो महसीन का जो कातिल था उसको छोड़ दिया गया उसके साथ 21 जो आरोपी उसको भी छोड़ दिया गया और तुर्रा यह कि बिलकिस बानों भी पसमांदा है अब मोदी जी की जाती की है वो भी घांची विरादरी की है तो ये तो ये तो बलात्कारियों की जुलम करने वालों की जमाती ही यह है मनु आदी क्या करते रहें भाई शुरू से यहीं लुग करते हैं आप पे भी आरोप लगता है जब आप सांसत थे तो आपने कभी भी पसमान्दा मुसल्मानों की आवाजे नहीं उठाएं लगता है आप मतलगा यह देखिए हमने कुरसी पर लात मार दी राजसवा कोई बताईये नाम दूसरा किसी ने किसी ने किसी ने यह हिम्मत हमने दिखाया कि तुम बीजेपी में जाओगे तो हम तुम्हारे साथ नहीं रहेंगे इनकलाब जिन्दाबाद तमाम लोग जो अभी इस दौर से गुजर रहे हैं उस पर आप क्या कहेंगे क्या कुछ होने वाला है और क्या इसी तरीके से मन सस्ते रहेंगे आप कह रहें तुफान के पहले की थोड़ी से शांती आपको दिखाई पड़ रहे हैं लेकिन खॉल रहा है इसका आपको अंदाज यहां पर भारत में बैंड कर दिया गया वशिंग्टन जो है वो लगातार उस पर खबर दिखा रहा है और वहीं देखिए अगर छात्र दिखा रहे हैं जोर से उतना ही उपर जाता है मतलब यह है कि जीतना च्षिपाने की कोशिस की जाएगी उतने उसका परचार पूरा देख रहा है पठान को तो बैकाट कर रहे थे ना तो उसी तरह से यह तमाम रिकर्ड ब्रेक करेगा इतना लोग देखेंगे सब लोग देखेंगे अब द तहुत लोग करते हैं अपने हमेशा से मौखिक वर्ग हैं वो जुड़ हुड़ा आब होते हैं उसी बातों पर उनसे चर्चा की tutorial sense मेरे सयोगी धर्मेन के साथığın पूजा Constitution Club दिल्ले